पुष्कर का विश्व विख्याद ब्रह्मा मंदिर स्रधालों के लिए खोल दिया गया है धर्माल स्क्रीनिंग के बाद ही स्रधालों को प्रवेश दिया जा रहा है सुभह साड़े पाँच बजे ब्रह्म मुरत में होने वाली मंगला आरती के साथ ब्रह्मा मंदिर के कपाट खोल दिये गए हाला कि दोपैर डेड़ से तीन बजे तक विश्राम के दोरान मंदिर बंद रहेगा आपको बता दे कि कोरोना संक्रमन के कारण राज्य सरकार ने 20 मार्च से सभी मंदिरों को बंद करने के लिए आदेश जारी किये थे आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं किस प्रकास से सोशल डिस्टेंसिंग के साथ लोग मंदिरों में प्रवेश कर रहे हैं जिसकी तस्वीरे आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं संसाथ प्रसित जगत पिता ब्रह्मा जी का मंदिर आजविदीवत रूप से खुल गया है और यहां श्रद्धा लोग की आवक्ट भी शुरू हो गई है श्रद्धा लोग के जाने के लिए यहां एक बेरिगेटिंग लगाई गई है जिससे की कोरोना गाइड लाइन की पूरी पालना की जा सके कर रहे है इसके लाव बाहर भी पुलिस का पेरा लगाया गया गया है इसके लाव पूरी तरीके से मंदिर को बार-बार सेनेटाइज किया जा रहा है लेकिन हाद पुलिस के साथ में और मंदिर परशासन के लिए वह बहुत बड़ी चुनोती होगी पॉरोना गाइडलाइन की पालना कराना उनके लिए भारी होगा क्योंकि यहां जरुकित आदात में शद्धालू आते हैं और कई महीनों बाद यह मंदीर खुला है आप देख सकते हैं किस प्रकार से पुलिस यहां तेनाथ है और जो शद्धालू आ रहे हैं इधर जो मैं केमरामेन को कौंगा शद्धालू आ रहे हो दिखा है और किस-किस प्रकार से शोचल डिस्टेंसिंग में शद्धालू यहां आ रहे है आप काई से आओ भी है MTS है हो आज ब्रह्मा मंदिर खुल गया आपको कैसा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है क्या नम आपका लोकेश राजपूट जो मद्य प्रदेश से यहां ब्रह्मा जी के आज दर्शन करने आ है उनको बहुत ही अच्छा लग रहा है आप पूरी सोचल डिस्टेंसिंग में यहां पुश्कर से रिपोर्ट आपने देखी किस प्रकार से सोशल डिस्टेंसिंग की पालना की जा रही है पुलिस ने व्यवस्ता संभाल रखी है लोगों को सामाजिक दूरी के साथ मंदिर में प्रुवेश दिया जा रहा है पूरा खयाल रखा जा रहा है इसी बीच धार में की स्क्रिनिंग की जा रही है थरमाल स्क्रिनिंग के बाद स्थालों को मंदिर में प्रुवेश दिया जा रहा है तो वहीं मंदिर में सैनिटाइजेशन का भी पूरा खयाल रखा जा रहा है खास बात ये है कि मंदिर में एंटरी के दोरान गंटी नहीं बजाई जा सकती है, साथ ही फूल माला और प्रसाथ पर भी पाबंदी रहेगी, सिर्फ मंदिर में एंटरी मिलेगी, मंदिर में जाने के बाद, नमन करने के बाद सीधा बाहर निकलना होगा